Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो दोस्तों, पुरस्कार सम्मान से रिलेटेड जो हमने एक नई सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम विश्व और भारत के प्रमुख जितने भी पुरस्कार सम्मान होते हैं इन सबको एक एक करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसके अंतर्गत, इस लेक्चर के अंतर्गत या फिर इस सीरीज के अंतर्गत जो आज हमारा लेक्चर रहेगा ये रहेगा भारत रत्न से संबंधित, जो कि भारत का सबसे बड़ा नागरिक या फिर सिविलियन अवार्ड है। इससे पहले हमने विश्व के सबसे बड़े सम्मान नोबेल प्राइज के बारे में डिस्कस किया था। तो आप में से जिस किसी ने भी प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो Playlist में आप देख सकते हैं, काफी डिटेल में वो लेक्चर हमने डिस्कस किया है, ठीक है। तो आज का जो हमारा लेक्चर रहेगा काफी डिटेल में हम इसको डिस्कस करेंगे, जितने भी पॉइंट हो सकते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड वो सभी पॉइंट हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या क्या चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं आज के लेक्चर में, कि भारत रत्न आखिर होता क्या है, ठीक है। इसके अलावा भारत रत्न आखिर किसे दिया जाता है, ऐसे कौन व्यक्तित्व होते हैं, ऐसा क्या क्राइटेरिया है जिनको भारत रत्न दिया जाता है, भारत रत्न से जुड़े आखिर विवाद कौन-कौन से हैं। कई बार ऐसा हुआ है कि किसी व्यक्ति को भारत रत्न दिया गया और उससे संबंधित विवाद सामने आया, ठीक है। इसके अलावा भारत रत्न से सम्मानित जो प्रमुख व्यक्तित्व हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे, प्रमुख महिलाएं हैं उनको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जितने भी पॉइंट हो सकते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड, तो वो सभी पॉइंट आज के वीडियो लेक्चर में हम कवर करेंगे। तो आज का वीडियो लेक्चर काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, ठीक है। चलिए, इसके अलावा जो हमारा ये लेक्चर है आपके जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं सभी एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि आखिर भारत रत्न होता क्या है, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट तो आपको ये याद रखना है कि भारत का यह सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है या फिर सिविलियन अवार्ड है, ठीक है। सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है, आपको याद रखना है। देखिए, भारत का यह सर्वोच्च नागरिक सम्मान है या फिर सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड है, ठीक है। भारत के किसी भी नागरिक को यह दिया जा सकता है, याद रखना है। इसकी शुरुआत कब से हुई थी? तो ज-, 2 जनवरी 1954, 2 जनवरी 1954 से इसकी शुरुआत हुई थी। और जो भारत के उस समय तत्कालीन, अ, रा-, राष्ट्रपति थे, है ना, राजेंद्र प्रसाद, तो इनके द्वारा ही इसे घोषित किया गया था। किसको? भारत रत्न को घोषित किया गया था। अगला पॉइंट यदि हम डिस्कस करें तो कि भारत रत्न में आखिर दिया क्या क्या जाता है, तो सबसे पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि भारत रत्न में कोई भी या फिर किसी भी प्रकार की राशि या फिर धनराशि नहीं दी जाती है, ठीक है। भारत रत्न में सिर्फ इस प्रकार का एक मेडल दिया जाता है, इसके अलावा एक प्रमाण पत्र भी दिया जाता है, ठीक है। तो प्रमाण पत्र और एक मेडल दिया जाता है भारत रत्न में, किसी भी प्रकार की धनराशि नहीं दी जाती। जैसा कि जब हमने नोबेल प्राइज के बारे में डिस्कस किया था तो मैंने आपको बताया था लगभग 7 से 8 करोड़, अ, रुपए के आसपास, अ, वहां पर धनराशि या फिर प्राइस के तौर पर दिया जाता है। लेकिन याद रखना भारत रत्न में किसी भी प्रकार का यहाँ पर धनराशि नहीं दी जाती है, ठीक है। इसके अलावा इसको दिया कब जाता है, तो 26 जनवरी जो हमारा गणतंत्र दिवस होता है, रिपब्लिक डे होता है, तो इस दिन राष्ट्रपति के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। और एक साल में या फिर कभी भी मैक्सिमम तीन लोगों को, मैक्सिमम तीन लोगों को ये पुरस्कार दिया जा सकता है। किसी एक व्यक्ति को दिया जाएगा या फिर दो व्यक्ति को दिया जाएगा या फिर मैक्सिमम तीन व्यक्तियों को ये दिया जाता है, ठीक है। ऐसा हालांकि एक बार हुआ है कि चार व्यक्तियों को एक साथ ये पुरस्कार दिया गया था, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट आपको याद रखना है कि इसकी स्टार्टिंग कब से हुई, इसके अलावा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है, इसमें क्या-क्या दिया जाता है, जैसे प्रमाण पत्र और एक मेडल दिया जाता है, ठीक है, 26 जनवरी के दिन दिया जाता है। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट थे, आपको याद रखना है। इसके अलावा भारत रत्न आखिर आ, किसे दिया जाता है, ठीक है, किन व्यक्तियों को हम भारत रत्न देंगे, किस फील्ड से वो संबंधित हैं जिनको हम भारत रत्न देंगे। तो जब इसकी स्थापना हुई थी बच्चों 1954 में, ठीक है, 1954 में जब इनकी घोषणा की गई थी या फिर इनकी स्थापना की गई थी, उस समय राजनीति, कला, साहित्य और विज्ञान ये फील्ड डिसाइड की गई थी कि इन फील्ड से संबंधित जो उत्कृष्ट कार्य करेंगे उनको हम भारत रत्न देंगे। जैसे कोई विचारक होगा, वैज्ञानिक होगा, उद्योगपति होगा, लेखक होगा, समाज सेवी होगा, तो इन सभी को भारत रत्न दिया जाएगा। ऐसा कब बोला गया था? जब 1954 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। लेकिन 2011 में एक और पॉइंट जोड़ दिया गया कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जो मानवता के लिए अच्छा कार्य करेगा उसको भी भारत रत्न दिया जा सकता है। मतलब अब वर्तमान में कोई भी व्यक्ति किसी भी फील्ड का हो, किसी भी फील्ड में उसने बहुत अच्छा कार्य किया हो, है ना, तो उसको भारत रत्न दिया जा सकता है। आपको याद रखना है, जो कि हमारे देश का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड है, ठीक है। तो याद रखना है, किसी भी व्यक्ति को दिया जा सकता है, कोई भी व्यक्ति जो मानवता के लिए अच्छा कार्य करे उसे यह पुरस्कार दिया जा सकता है। इसके अलावा एक यहाँ पर नोट लिखा हुआ है, देखिए कि जो भारत रत्न में मेडल दिया जाता है, है ना, अभी मैं आपको डिस्कस कराऊंगा कि मेडल में क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, क्या-क्या चीजें उसमें मेंशन होती हैं। तो ये जो मेडल होता है ये कहाँ बनता है? पश्चिम बंगाल में अलीपुर मिंट है, कोलकाता अलीपुर मिंट है ना, टकसाल जिसको हम बोलते हैं, जहां पर कॉइन वगैरह बनते हैं, तो वहां पर ही भारत रत्न को बनाया जाता है। ये एक पॉइंट आपको याद रखना है। कई बार वनडे एग्जामों में और अन्य बहुत अलग-अलग एग्जामों में ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो याद रखना है अलीपुर मिंट में इसको बनाया जाता है। आगे टॉपिक को बच्चों डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा आपको अपडेट देना चाहूंगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप हमारे साथ जुड़ करके बिल्कुल तैयारी कर सकते हैं। एक हमारा नया बैच स्टार्ट हुआ है जिसको हम बोल रहे हैं आरंभ बैच, ठीक है। ये एक जीएस का फाउंडेशन बैच है, जो जनरल स्टडीज होती है, जीएस होता है, इसका एक फाउंडेशन बैच है जिसमें लगभग हम ये 12 सब्जेक्ट कवर कराएंगे, ठीक है, 12 सब्जेक्ट कवर कराएंगे। हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, साइंस एंड टेक हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, static gk हो गया, world geography, Indian geography, current affair, ऐसे लगभग 12 टॉपिक हम डिस्कस कराएंगे। तो काफी अच्छा बैच है ये, है ना। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, है ना, किसी भी एग्जाम की, स्टेट पीसीएस हो, रेलवे हो, एसएससी हो, हर एक एग्जाम का ये फाउंडेशन कोर्स है जीएस का, हर एक एग्जाम के लिए बेनिफिशियल है। तो आप ये कोर्स परचेस कर सकते हैं, बहुत ही कम प्राइस में आपको इतने सारे सब्जेक्ट अलग-अलग एक्सपर्ट फैकल्टी से पढ़ने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो याद रखना है आपको। इसके अलावा यहाँ पर आपको लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाती हैं, इसके अलावा बायलिंगुअल क्लास नोट्स मिल जाते हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज वगैरह भी यहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाती हैं, ठीक है।
इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, वो इंडियन ज्योग्राफी हो, वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, तो ज्योग्राफी आप मुझसे पढ़ सकते हैं हमारी रूट एप्लीकेशन पर। इसके अलावा crazy gk trick की एप्लीकेशन पर भी आपको मेरे बैच देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा यदि उत्तर प्रदेश जीके, यदि आप उत्तर प्रदेश के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश जीके का भी कोर्स आपको देखने को मिल जाएगा हमारी रूट एप्लीकेशन पर, तो वो कोर्स भी आप वहां पर परचेस कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी crazy gk trick की जो एप्लीकेशन है, यहाँ पर भी आपको डिफरेंट कोर्सेज मिल जाते हैं, ठीक है, तो आप अवेल कर सकते हैं। स्पेशल डिस्काउंट के लिए बच्चों ये कूपन कोड है D S C G T, D S C G T coupon code को यूज करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं इन सभी कोर्सेज पर, ठीक है। तो कोड अप्लाई करना ना भूलें। चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं। देखिए जो भारत रत्न है आखिर ये दिखता कैसा है या फिर होता कैसा है, कई बार यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये जो आपको दिख रहा है, है ना, शेप, जो ये प्राइस होता है, ठीक है, भारत रत्न होता है, तो इसकी जो आकृति है ये पीपल के पत्ते की आकृति होती है ना। पीपल का पत्ता आपने देखा होगा, कुछ इसी आकृति का होता है, ठीक है, इस प्रकार का। इसमें आप देख रहे हैं ये प्लेटिनम धातु का एक चमकता हुआ सूर्य यहां पर आपको दिख रहा होगा, ठीक है, यहां पर चमकता हुआ सूर्य आपको दिख रहा है, ये प्लेटिनम धातु का एक चमकता हुआ सूर्य होता है। और ये जो पीपल के पत्ते का शेप का जो ये मेडल है, ठीक है, ये तांबे धातु का होता है। कौन सा? तांबा या फिर कॉपर होता है, याद रखना है आपको। इसके अलावा इसके नीचे यहां पर भारत रत्न लिखा हुआ होता है, ठीक है। अपोजिट साइड यदि आप जाएंगे तो यहां पर आपको अशोक स्तंभ देखने को मिल जाता है और नीचे सत्यमेव जयते लिखा हुआ होता है। तो यहां से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि जो भारत रत्न होता है इसकी आकृति किस आकार की होती है, तो पीपल के पत्ते के आकार की आकृति होती है। और ये सब इसके आ, मैं ये चीजें मेंशन होती हैं, ये आपको याद रखना है। कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिले हैं, ठीक है। अक्सर क्या होता है बच्चे इन चीजों पर ध्यान नहीं देते और गलती कर देते हैं, ठीक है। तो ये छोटी छोटी सी बारीकियां होती हैं, चीज होती हैं जो आपको ध्यान दे करके पढ़ना है, ठीक है। देखिए मेडल में तांबे के बने पीपल के पत्ते पर प्लेटिनम का चमकता सूर्य है ना, प्लेटिनम का यहाँ पर चमकता हुआ सूर्य होता है। पत्ते का किनारा भी प्लेटिनम का होता है। इसके नीचे हिंदी में भारत रत्न लिखा हुआ होता है, जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा इसके पीछे की तरफ अशोक स्तंभ के नीचे हिंदी में सत्यमेव जयते लिखा हुआ होता है ना, ये अशोक स्तंभ है और इसके पीछे सत्यमेव जयते लिखा होता है। तो ये चीजें भी आपको पता होनी चाहिए, कई बार यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस कर लेते हैं। तो अब हमने डिस्कस कर लिया कि भारत रत्न पहली बार आ, मतलब क्या क्या बेसिक पॉइंट हैं, कैसा भारत रत्न होता है, किनको ये दिया जाता है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि सर्वप्रथम भारत रत्न आ, किन व्यक्तित्व को दिए गए थे, ठीक है। तो सबसे पहला जो भारत रत्न दिया गया था 1954 में, ये सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे, इसके अलावा पूर्व राष्ट्रपति भी रहे हैं, दूसरे राष्ट्रपति थे, ठीक है। शिक्षाविद थे ये, क्या थे? <clears throat> शिक्षा विद, तो इनको पहला आ, जो भारत रत्न है ये दिया गया था। इनके साथ साथ दो और प्रमुख व्यक्तित्व हैं, चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य, ठीक है, इसके अलावा चंद्रशेखर वेंकटरमन। इन तीनों को पहली बार भारत रत्न दिया गया था 1954 में। तो यहां से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि पहली बार भारत रत्न कब दिया गया था या फिर किन किन व्यक्तित्व को दिया गया था, तो याद रखना है सबसे पहले सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य और चंद्रशेखर वेंकटरमन को दिया गया था 1954 में। <clears throat> ठीक है, राधाकृष्णन की बात करें तो मैंने अभी बताया कि पहले उपराष्ट्रपति थे, इसके अलावा राष्ट्रपति भी थे पूर्व। राजगोपालाचार्य की बात करें तो भारत के पहले, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल ये रहे हैं और अंतिम गवर्नर जनरल भी ये रहे हैं स्वतंत्र भारत के, याद रखना है। चंद्रशेखर वेंकट रमन की बात करें तो इसके बारे में भी, इनके बारे में भी मैंने आपको डिस्कस कराया था। <clears throat> 1930 में इनको नोबेल प्राइज भी मिला था, है ना। 1930 में इनको नोबेल प्राइज भी मिला था, किस लिए? फिजिक्स में। फिजिक्स में इनको नोबेल प्राइज दिया गया था स्कैटरिंग ऑफ लाइट या फिर प्रकाश के प्रकीर्णन के संबंध में। <coughs> सॉरी, तो ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये तीन प्रमुख व्यक्तित्व हैं जिनको पहली बार भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, इनको आप यहां पर इमेज में भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, अभी तक कितने व्यक्तित्व को मिला है टोटल ये प्राइज, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ कितने ऐसे व्यक्ति हैं जिनको ये प्राइज दिया गया है, तो इसको भी हम देख लेते हैं। तो टोटल बच्चों 48 लोग हैं, 48 लोग हैं जिनको अभी तक भारत रत्न से सम्मानित कर किया गया है, ठीक है। इसके अलावा यदि आप देखेंगे तो 16 ऐसे लोग हैं <clears throat> जिनको मरणोपरांत, 16 ऐसे लोग हैं जिनको मरणोपरांत ये प्राइज दिया गया है, और 5 महिलाएं हैं, 5 फीमेल या फिर महिलाएं भी हैं जिनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है, भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो नंबर भी कई बार पूछ लेता है, तो याद रखना है। टोटल अभी तक 48 लोगों को ये पुरस्कार दिया गया है, जिसमें से 6 लोगों को मरणोपरांत या फिर जिनकी डेथ हो गई थी उसके बाद इससे सम्मानित किया गया, ठीक है। <clears throat> देखिए एक चीज और याद रख लीजिए कि 1954 से इसकी स्थापना हुई थी और 1955 में ये रूल बना दिया गया था कि मरणो मरणोपरांत भी किसी भी व्यक्ति को इस पुरस्कार से सम्मानित किया जा सकता है। और 1966 में, 1966 में लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री जी को सर्वप्रथम मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ठीक है। क्या बोला मैंने कि 1966 में सबसे पहले लाल बहादुर शास्त्री जो कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री है, ठीक है, इनको सर्वप्रथम मरणोपरांत इस सम्मान से सम्मानित किया गया था। और रूल कब बना था? 1955 में बना था, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखना है, कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं। तो देखिए 48 लोगों को ये मिल चुका है, <clears throat> 16 लोगों को मरणोपरांत मिला है और पांच लोग, पांच महिलाएं हैं जिनको ये सम्मान से सम्मानित किया गया है, ठीक है। इतनी चीजें क्लियर हुई होंगी, आगे डिस्कस कर लेते हैं। देखिए 1955 में यह नियम बना कि मरणोपरांत भी इस सम्मान से सम्मानित किया जा सकता है। अभी मैंने आपको डिस्कस कराया 1966 में लाल बहादुर शास्त्री को सर्वप्रथम मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया, ठीक है। और अभी तक टोटल 16 लोगों को मरणो मरणोपरांत या फिर उनकी डेथ के बाद ये पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं, आपको याद रखना है। <clears throat> भारत रत्न कब नहीं दिया गया, ठीक है। अब देखिए ऐसा है कि भारत रत्न जरूरी नहीं है कि हर साल दिया जाए, ठीक है। हर जैसे लास्ट टाइम आप देखेंगे तो 2019 में 2019 में लास्ट टाइम भारत रत्न दिए गए थे, उसके बाद से 20, 21, 22, 23, अभी 23 चल रहा है, 2023 चल रहा है, तो लगभग 4 साल हो गए, अभी तक भारत रत्न नहीं दिया गया, ठीक है। तो जरूरी नहीं है हर साल दिया जाए, चूंकि ये भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है तो जरूरी नहीं होता। लेकिन कई बार ऐसा हुआ है कि इसको बंद कर दिया गया या फिर कुछ प्रॉब्लम्स के कारण इसको नहीं दिया गया, तो वही चीजें हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कि कब इसको बंद किया गया और कब कब इसको नहीं दिया गया, ठीक है। तो सबसे पहले 1977 से 80 के टाइम पे, 1977 से लेकर के 80 के टाइम पीरियड में आपको पता होगा सरकार चेंज हुई थी, है ना। मोरारजी देसाई की सरकार बनी थी, इससे पहले कांग्रेस की सरकार थी, तो 77 के टाइम पे मोरारजी देसाई की सरकार बनी थी और मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने थे, ठीक है। तो सरकार चेंज होने के बाद जो मोरारजी देसाई की सरकार थी, इन्होंने भारत रत्न को बंद कर दिया गया था, इन्होंने भारत रत्न को बंद कर दिया गया था। क्यों? इसके पीछे इन्होंने रीजन ये दिया था कि जो भारत रत्न है ये कांग्रेस अपने बड़े-बड़े लीडर्स को ही देती है या फिर कुछ ऐसे जो बड़े-बड़े प्रमुख व्यक्तित्व हैं, ठीक है, उद्योगपति हैं, उनको ही देती है। जो वाकई में इसके प्रमुख हकदार हैं उनको ये रत्न या फिर भारत रत्न नहीं दिया जाता, ठीक है, नहीं दिया जाता। इसी कारण से इन्होंने इस पुरस्कार को बंद कर दिया था। और जब तक इनकी सरकार थी 77 से 80 या फिर 79 तक लगभग ये पुरस्कार नहीं दिया गया, ठीक है। आगे चल करके जब पुनः 1980 में इंदिरा गांधी सरकार में आती हैं या फिर कांग्रेस की सरकार बनती है, ठीक है, पुनः इंदिरा गांधी सरकार में आती है, प्रधानमंत्री बनती हैं, तो ये फिर से स्टार्ट हो जाता है भारत रत्न। और पहली बार बंद होने के बाद 77, 78, 79 इस टाइम नहीं दिया गया। फिर जब जैसे ही 1980 में स्टार्ट होता है तो मदर टेरेसा को पहली बार भारत रत्न से सम्मानित किया जाता है, ठीक है। तो याद रखना, ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जब इन पुरस्कारों को बंद कर दिया गया था तो उसके बाद जब पुनः ये स्टार्ट हुए थे तो सर्वप्रथम किसको ये पुरस्कार दिया गया था, तो किनको दिया गया था? मदर टेरेसा को, टेरेसा, टेरेसा को 1980 में इस सम्मान से सम्मानित किया गया था, ठीक है। इसके अलावा नोबेल प्राइज में मैंने आपको बताया था, यदि आप में से किसी ने भी नोबेल प्राइज वाला मेरा वीडियो नहीं देखा है, बहुत ही डिटेल में मैंने वहां पर चीजें समझाई हैं, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा याद रखना है 1979 में इनको नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है। तो हालांकि ये दुर्भाग्य की बात है कि जो पूरा विश्व था, विश्व ने इनको पहले पहचान लिया कि क्योंकि देखिए जो मदर टेरेसा थी ये भारत में ही रही काफी लंबे समय तक, यदि देखा जाए लगभग 1927 के टाइम पे ये भारत आई थी, है ना, और इससे लगभग 90s तक ये यहाँ पर रहीं और इन्होंने गरीब असहाय लोगों के लिए, बीमार लोगों के लिए भारत में बहुत सारे कार्य किए, ठीक है। तो इनको भारत रत्न पहले ही मिल जाना चाहिए था, ठीक है, लेकिन भारत रत्न इनको कब मिला? जब इनको नोबेल का पीस प्राइज मिला, विश्व ने इनको पहले पहचान लिया, उसके एक साल बाद चूंकि इनको नोबेल प्राइज मिल गया था तो भारत रत्न भी इनको दिया गया 1980 में। तो ये दुर्भाग्य की बात है हमारे देश के लिए कि इतनी महान शख्सियत जो कि भारत के लिए इन्होंने इतना कुछ किया, इनको इतनी लेट ये पुरस्कार दिया गया, ठीक है। तो याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए अगला पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। 93 95 का जो ये टाइम था, 93 से 95 का जो टाइम था, इस समय भी भारत रत्न नहीं दिया गया था। इसके पीछे क्या कारण था तो ये भी जरा समझ लीजिए। देखिए जो बच्चों केरल हाई कोर्ट और मध्य प्रदेश हाई कोर्ट है, यहाँ पर एक पीआईएल दायर की गई थी, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जो होती है, जनहित याचिका जिसको हम बोलते हैं, तो जनहित याचिका दायर की गई थी केरल हाई कोर्ट और एमपी हाई कोर्ट में। क्या बोला गया था इसमें? इसमें बोला गया था <coughs> सॉरी, जो भारत रत्न होता है, ठीक है, ये एक प्रकार का क्या है, ये एक प्रकार की उपाधि है, है ना, उपाधि है या फिर टाइटल है, ठीक है। और हमारे भारतीय संविधान के आर्टिकल 18 के अनुसार, हमारे भारतीय संविधान में जो मौलिक अधिकार दिए हुए हैं, इसमें आर्टिकल जो 18 है, इसके अनुसार सैन्य उपाधि, सैन्य उपाधि और शिक्षा की उपाधि, है ना, सैन्य उपाधि और शिक्षा की उपाधि के अलावा किसी भी प्रकार की उपाधि धारण नहीं की जा सकती, ये आर्टिकल 18 में लिखा हुआ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं भारत रत्न क्या है, ये आर्टिकल 80 का उल्लंघन करता है, ठीक है, ये कहा गया था जनहित याचिका में, ठीक है, जो कि केरल और मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में लगाई गई थी। लेकिन जब कोर्ट में केस गया तो ऑब्वियस सी बात है, कोर्ट में जब भी केस जाता है तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है, एक साल दो साल। तो जब इसका डिसीजन आया फाइनली, <coughs> सॉरी, जब 95 में कोर्ट का डिसीजन आया तो कोर्ट ने डिसीजन में कहा कि ये कोई उपाधि नहीं है भारत रत्न, बल्कि एक प्रकार का पुरस्कार सम्मान है, तो इसको देने में कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं है, ना ही आर्टिकल 18 का यह उल्लंघन है, ठीक है। तो फिर से 1980 से 1905 में इसका डिसीजन आया और फिर जो ये पुरस्कार थे वापस से स्टार्ट हो गए, ठीक है। तो याद रखना है कि 93 से 95 के टाइम पे भी ये नहीं दिए गए थे, ठीक है। चलिए इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि मैक्सिमम एक साल में जो भारत रत्न होते हैं मैक्सिमम तीन लोगों को ये दिए जाते हैं, ठीक है। लेकिन <clears throat> 1999 में ऐसा हुआ था जब ये चार लोगों को दिए गए थे, ठीक है। जयप्रकाश नारायण, पंडित रविशंकर, गोपीनाथ बारदोली और अमर्त्य सेन, ठीक है, ये चार लोगों को दिए गए थे। तो एक बात याद रखना कि नाइनटीन सेवन में, ठीक है, सॉरी नाइनटीन नाइनटीन एट में जो अमर्त्य सेन थे बच्चों, इनको नोबेल प्राइज दिया गया था, ठीक है। और चूंकि इनको अब नोबेल प्राइज दिया गया, जैसा कि अभी मैंने आपको मदर टेरेसा का बताया कि ये भारत की ऐसी हस्ती थी कि भारत को इनका जो व्यक्तित्व था या फिर इन्होंने जो कार्य किए थे अपने फील्ड में, उसको पहचान देने के लिए या फिर सराहना देने के लिए, देने से पहले विश्व ने इनको पहचान लिया, तो इनको नाइनटीन एट में ही नोबेल प्राइज दे दिया गया था। किनको? अमर्त्य सेन को। किसमें मिला था? अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र या फिर इकोनॉमिक्स में इनको नोबेल प्राइज दिया गया था। अब चूंकि नोबेल मिल गया, ठीक है, तो भारत रत्न तो देना ही पड़ेगा सरकार को, <coughs> सॉरी, ठीक है, तो एक साल बाद इनको नाइनटीन नाइनटी नाइन में <coughs> भारत रत्न दिया गया, ठीक है। तो यही कारण था कि चार आ, ये लोगों को ये दिए गए, ठीक है। तो याद रखना एकमात्र ऐसा साल है नाइनटीन नाइनटी नाइन जब एक साथ चार लोगों को ये पुरस्कार दिए गए थे, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए चारों को नाम याद रखना है। जयप्रकाश नारायण आपको पता होगा <clears throat> स्वतंत्रता संग्राम में प्रमुख व्यक्तित्व थे। इसके अलावा इंदिरा लोकनायक के नाम से भी इनको जाना जाता है। <clears throat> इसके अलावा इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी में के टाइम पीरियड में ये जो प्रमुख विपक्ष के नेता थे उनमें से एक जयप्रकाश नारायण भी थे। पंडित रविशंकर जो कि प्रसिद्ध सितार वादक रहे हैं, ठीक है, इनको दिया गया था। गोपीनाथ बारदोली असम के मुख्यमंत्री रहे हैं, ठीक है, असम के लिए इनको काफी ज्यादा काम किया इन्होंने असम के लिए, ठीक है। इसके अलावा अमर्त्य सेन तो आपको पता ही होगा कि अर्थशास्त्र में इनको नोबेल मिला था और बाद में भारत रत्न भी इनको दिया गया। आगे डिस्कस कर लेते हैं आखिर ऐसी कौन-कौन सी महिलाएं हैं जिनको भारत रत्न दिया गया। तो पांच ऐसी महिलाएं हैं, अभी मैंने आपको डिस्कस कराया था, ठीक है। तो सबसे पहली जो महिला है वो है इंदिरा गांधी, जो कि भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री भी थी, ठीक है। और जब इनको भारत रत्न दिया गया था तब विवाद भी देखने को मिले थे, अभी मैं आपको डिस्कस कराऊंगा वो विवाद, ठीक है। तो अभी हम महिलाएं डिस्कस कर लेते हैं। <clears throat> सॉरी, इंदिरा गांधी हो गई, लता मंगेशकर हो गई, अरुणा आसफ अली हो गई, इसके अलावा मदर टेरेसा और एम एस सुब्बालक्ष्मी हो गई। तो ये पांच महिलाएं हैं जिनको भारत रत्न दिया गया है। इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री रही हैं, आपको पता ही होगा। लता मंगेशकर, ठीक है, प्लेबैक सिंगर रही हैं हमारी बॉलीवुड में, सुगम संगीत की, आप जानते ही होंगे इनको। अरुणा आसफ अली की बात करूं तो स्वतंत्रता संग्राम में एक प्रमुख व्यक्तित्व रही हैं, स्वतंत्रता सेनानी रही हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के टाइम पे ये जेल भी गई कई बार और काफ़ी एक्टिव थी उस टाइम पे, ठीक है। तो स्वतंत्रता सेनानी थी, आपको याद रखना है। मदर टेरेसा तो अभी मैंने आपको बताया ही, ठीक है। उन्नीस सौ अस्सी में इनको जब नोबेल प्राइज बंद कर दिए गए तो प्रथम बार इनको भारत रत्न दिए गए, ठीक है। गरीब असहाय लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्होंने कार्य किए भारत में। <clears throat> एम एस सुब्बालक्ष्मी की बात करूं तो कर्नाटक संगीत की प्रमुख गायिका हैं एम एस सुब्बालक्ष्मी, ठीक है, इनके बारे में आपको याद रखना है। इसके अलावा नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में जो यूएन महासभा है, यूएन महासभा है या फिर संयुक्त राष्ट्र की जो महासभा है, तो इसमें प्रस्तुति देने वाली भी पहली महिला है, भारतीय महिला है, आपको याद रखना है, ठीक है। कर्नाटक संगीत की प्रमुख गायिका हैं एम एस सुब्बालक्ष्मी। तो ये पाँच महिलाओं हैं, महिलाएँ हैं, इनके नाम भी आपको याद रखना है, किस फील्ड से ये संबंधित हैं आपको ये भी डिटेल आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, आखिर ऐसे कौन-कौन से गैर भारतीय हैं या फिर भारतीय नागरिकता जिनके पास नहीं थी, भारत से जो संबंधित नहीं थे, किसी अन्य देश के थे, ठीक है, तो इनको भी भारत रत्न दिया गया है। तो एक तो थे अब्दुल गफ्फार खान, जिनको 1987 में भारत रत्न दिया गया। क्यों दिया गया? क्योंकि देखिए ये इनकी जो विचारधारा थी, ठीक है, वो गांधीवादी विचारधारा के व्यक्ति थे। इसके अलावा जो जिन्ना का द्विराष्ट्र सिद्धांत था, ठीक है, <clears throat> तो जिन्ना के द्विराष्ट्र सिद्धांत के भी काफी ज्यादा ये खिलाफ थे, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखना है कि अब्दुल गफ्फार जो खान है इनको भी दिया गया था 1987 में, और पहले गैर भारतीय थे जिनको भारत रत्न दिया गया था। <clears throat> अगले हैं नेल्सन मंडेला, इनको भी 1990 में भारत रत्न दिया गया था और पहले अश्वेत राष्ट्रपति थे जिनको इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इनकी उपलब्धि क्या है बच्चों? विश्व भर में इनको जो रंग भेद के खिलाफ आंदोलन चलाया गया था उसके लिए जाना जाता है, ठीक है, याद रखना है। इसके अलावा विश्व में रंग भेद के, रंग भेद के <clears throat> प्रतीक माने जाते हैं ये, ठीक है, रंग भेद के प्रतीक माने जाते हैं। इन्होंने काफी लंबे समय तक अपनी लड़ाई लड़ी और जो दक्षिण अफ्रीका है वहां पर इसके लिए काफी ज्यादा आंदोलन किए और लगभग 27 साल बच्चों इन्होंने जेल में भी गुजारे थे इस आंदोलन के कारण, और बाद में जाकर के ये राष्ट्रपति बने थे, याद रखना है आपको, ठीक है। और 18 जुलाई को यूएन ने इनके सम्मान में नेशनल मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस की भी घोषणा की, ठीक है। तो याद रखना है 1990 में इनको भारत रत्न दिया गया था। काफी महत्वपूर्ण है ये दोनों पॉइंट, कई बार यहां से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिले हैं, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। इसके अलावा सर्वाधिक एज ओल्डेस्ट ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिनको भारत रत्न दिया गया है? तो लगभग 100 वर्ष में धोंडो केशव कर्वे, ठीक है, धोंडो केशव कर्वे को लगभग 100 वर्ष की उम्र में भारत रत्न दिया गया था। ये एक मैथ्स के टीचर थे, इसके अलावा समाज सेवी थे, ठीक है। इसके अलावा महिलाओं के लिए इन्होंने महिलाओं की शिक्षा के लिए, विधवा विवाह के लिए काफी ज्यादा इन्होंने कार्य किए, ठीक है। खासतौर पर आप देखेंगे तो एक प्रकार के समाज सुधारक थे और महिलाओं के लिए इन्होंने काफी ज्यादा कार्य किए, ठीक है। इसी कारण से इनको 1958 में <clears throat> भारत रत्न दिया गया था। मैथ्स के टीचर भी थे। इसके अलावा यंगेस्ट की बात करेंगे तो 40 वर्ष की उम्र में सचिन तेंदुलकर को भी भारत रत्न दिया गया था। जब सचिन तेंदुलकर को बच्चों भारत रत्न दिया गया था तब काफी ज्यादा विवाद भी सामने आए थे। बहुत सारे लोगों ने बोला था कि जो हॉकी के जादूगर कहे जाते हैं, ठीक है, ध्यानचंद्र, उनको आपने अभी तक नहीं दिया तो आप इनको कैसे दे सकते हैं। तो वो सारे विवाद भी देखने को मिले थे। अभी हम आगे और डिस्कस चीजें करेंगे, ठीक है। तो याद रखना है ओल्डेस्ट और यंगेस्ट कौन कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिनको ये पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। <clears throat> अब भारत रत्न से जुड़े जो विवाद है इनको भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि कब कब विवाद सामने आए भारत रत्न से संबंधित। तो सबसे पहले विवाद उठा था 1955 में, ठीक है, जब पंडित जवाहरलाल नेहरू को भारत रत्न दिया गया था, ठीक है। देखिए क्या होता है बच्चों, जो भारत रत्न होता है ना, तो इसको देने की जो रिकमेंडेशन देता है, ठीक है, वो प्रधानमंत्री ही देता है राष्ट्रपति को, या फिर जो कमेटी होती है इसके लिए उसका हेड भी कौन होता है, एक प्रकार से प्रधानमंत्री ही होता है, ठीक है। तो उस समय जवाहरलाल नेहरू जब इनको 1955 में भारत रत्न दिया गया तो इस समय ये भारत के ही प्रधानमंत्री थे, ठीक है। इसके अलावा इंदिरा गांधी को 1971 में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, उस समय भी इंदिरा गांधी क्या थी, प्रधानमंत्री के पद पर थी। तो ऐसा कहा जाता है कि कोई व्यक्ति जब स्वयं उस पद पर है, ठीक है, जो खुद ही नाम रिकमेंड कर रहा है, तो कोई अपना नाम खुद से कैसे रिकमेंड कर सकता है, ठीक है। तो ऐसा आरोप लगाया जाता है कि इन्होंने स्वयं को ही भारत रत्न दे दिया, ठीक है। तो ये आरोप लगाए जाते हैं और उस समय काफी ज्यादा विवाद भी हुए थे इससे रिलेटेड। तो आपको याद रखना है कि जब 1955 में पंडित जवाहरलाल नेहरू को इस ये पुरस्कार मिला और 71 में इंदिरा गांधी को प्रधानमंत्री रहते हुए ये पुरस्कार दिया गया, तो काफी ज्यादा विवाद देखने को मिले थे, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि जो प्रधानमंत्री होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है, वो भी वो ही एक प्रकार से हेड होता है इस कमेटी का, या फिर जो नाम रिकमेंड करता है प्रेसिडेंट को। इसके अलावा 2014 में जब सचिन तेंदुलकर को यह पुरस्कार दिया गया था, तब भी विवाद देखने को मिले थे कि बहुत सारे और भी महान खिलाड़ी हुए हैं, ठीक है, जैसे ध्यानचंद जिनको हॉकी का जादूगर कहा जाता है, <clears throat> ठीक है, उनको आज तक आपने <clears throat> सॉरी ये पुरस्कार नहीं दिया, ठीक है। तो ऐसे काफी एग्जाम्पल दिए गए और उस समय भी विवाद देखने को मिले थे, ठीक है। इसके अलावा 1992 में, <clears throat> ठीक है, 1992 में बच्चों जो सुभाष चंद्र बोस थे, ठीक है, तो उस समय भी इनको भारत रत्न, उस समय जो तात्कालीन सरकार थी इनको भारत रत्न देना चाहती थी, परंतु इनकी जो बेटी थी उस समय, <clears throat> ठीक है, तो उन्होंने यह पुरस्कार लेने से मना कर दिया था, ठीक है। वो इस, उसके पीछे ये रीजन था कि इनको जो भारत रत्न दिया जा रहा था वो मरणोपरांत दिया जा रहा था, ठीक है। और ऐसा है कि जो सुभाष चंद्र बोस हैं इनकी डेथ से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा मिस्ट्री है, इनकी कोई ऐसी डेट नहीं बताई गई कभी कि इनका देहांत हुआ भी कि नहीं हुआ, मिस्टीरियस कंडीशन में इनकी डेथ हुई थी या फिर नहीं हुई थी या अभी भी जिंदा हैं, ठीक है। मतलब ये सारी चीज़ें उस समय चल रही थी, ठीक है। तो इनकी बेटी का यही कहना था कि आप उनको मरणोपरांत कैसे भारत रत्न दे सकते हैं। तो उस समय में विवाद हुए थे और पहली बार ऐसा हुआ था जब इस को भारत रत्न घोषित करने के बाद एक प्रकार से कैंसिल कर दिया गया था, फिर रद्द कर दिया गया था, ठीक है। उस समय इनको भारत रत्न मिलना तय था, लेकिन फिर कैंसिल कर दिया गया था। <clears throat> इसके अलावा 1919 में सम्मानित व्यक्ति जो लेटेस्ट अभी मिले हैं वो 2019 में ही मिले हैं।
उन्नीस के बाद से अभी तक नहीं मिले हैं। तो नानाजी देशमुख जो कि समाज सेवा के लिए इनको भारत रत्न मिला था 2019 में। भूपेन हजारिका कहाँ, असम से इनका संबंध है, असम राज्य से इनका संबंध है। इसके अलावा कवि हैं ये, बहुमुखी प्रतिभा के धनी व्यक्ति थे भूपेन हजारिका, याद रखना है, असम से इनका संबंध है। स्वयं ये गाने लिखते थे, उनको कंपोज करते थे और फिर गाते भी थे। इसके अलावा कवि भी थे, तो इनको भी याद रखना है, मरणोपरांत इनको दिया गया। और प्रणब मुखर्जी पूर्व राष्ट्रपति जो हैं, इनको भी 2019 में सम्मानित किया गया था। तो ये तीन प्रमुख व्यक्तित्व हैं जिनको सम्मानित किया गया भारत रत्न से, ठीक है। तो ये लेटेस्ट है, इनको भी आपको याद रखना है। अगला पॉइंट है बच्चों की जो वरीयता क्रम होता है, ठीक है, हमारे संविधान में जो प्रमुख पदाधिकारी होते हैं उनका जो वरीयता क्रम है उसमें सातवें नंबर पर आता है भारत रत्न से जो प्राप्त व्यक्ति होते हैं उनका सातवां नंबर आता है। तो इसको भी जरा समझ लीजिए, यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं या फिर आने की संभावना है। तो सबसे ऊपर तो राष्ट्रपति होते हैं, है ना, इस वरीयता क्रम में सेकंड नंबर पर उपराष्ट्रपति होते हैं, थर्ड नंबर पर प्रधानमंत्री होते हैं, फिर राज्यों के राज्यपाल होते हैं, पूर्व राष्ट्रपति होते हैं, मुख्य न्यायाधीश और लोकसभा अध्यक्ष होते हैं। इसके बाद सातवें नंबर पर आते हैं भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री, <clears throat> राज्यों के मुख्यमंत्री, योजना आयोग के उपाध्यक्ष, पूर्व प्रधान, पूर्व जो प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है, <clears throat> पूर्व प्रधानमंत्री, इसके अलावा राज्यसभा लोकसभा के विपक्ष के नेता। तो इनके समकक्ष ही रखा गया है भारत रत्न प्राप्तकर्ता व्यक्तित्व को, ठीक है। तो यहां से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है या फिर आया भी है कई बार कि भारत रत्न के जो प्राप्तकर्ता होते हैं वो किसके समकक्ष इनकी वरीयता होती है, ठीक है। तो कैबिनेट मंत्री, मुख्यमंत्री, इसके अलावा प्रधानमंत्री जो पूर्व प्रधानमंत्री होते हैं, है ना, और लोकसभा राज्यसभा के विपक्ष के नेता, इनके ही समकक्ष, इनके ही समकक्ष इनकी वरीयता होती है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, इसके अलावा और कुछ प्रमुख व्यक्तित्व हैं यहाँ पर जिनको भारत रत्न मिला है, जैसे कि 1990 में भीमराव अंबेडकर को मिला था, 91 में वल्लभ भाई पटेल को मिला था, 97 में अब्दुल कलाम को मिला था जो कि हमारे देश के राष्ट्रपति और वैज्ञानिक थे, लता मंगेशकर को 2001 में <clears throat> और 2015 में अटल बिहारी वाजपेयी जी को भी ये रत्न मिला था, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनकी इमेज भी देख सकते हैं। तो जितने भी पॉइंट थे बच्चों वो सारे मैंने डिस्कस करा दिए हैं, है ना, जहां से भी एग्जाम में क्वेश्चन बार बार आते हैं, <clears throat> ठीक है, क्योंकि आप देखिए जो मैक्सिमम क्वेश्चन देखेंगे आप <clears throat> सॉरी पुरस्कार सम्मान से, तो करंट से ही आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, लेकिन कई बार हिस्ट्री या इतिहास से भी स्टैटिक क्वेश्चन भी देखने को मिल जाते हैं। ये डिटेल भी आपको ध्यान से रखनी है। बहुत ही अच्छा कंटेंट मैंने आपको यहाँ पर देने की कोशिश की है, यहाँ से बाहर क्वेश्चन आपका नहीं जाएगा, ठीक है। तो एक दो बार आप वीडियो देख लीजिए, नोट्स बना लीजिए, तो आपका इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। चलिए अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। <clears throat> देखिए पहला क्वेश्चन है, इनमें से किसे सर्वप्रथम भारत रत्न दिया गया, ठीक है, 1954 में।
तो सर्वप्रथम चक्र चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य को भी दिया गया, सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भी दिया गया और वेंकट रमन को भी दिया गया। तो एक, दो और चार, ठीक है, एक, दो और चार, डी आंसर बच्चों इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। मैंने आपको बताया था 1954 में सर्वप्रथम तीन लोगों को दिया गया था, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य, इसके अलावा <clears throat> Chandrashekhar Venkat Raman. अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम मरणोपरांत भारत रत्न किसे दिया गया? ठीक है, तो बताया था मैंने 1955 में ये रूल बना था और 1966 में पहली बार लाल बहादुर शास्त्री को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था मरणोपरांत सर्वप्रथम, ठीक है, उनकी डेथ के बाद। किस वर्ष चार लोगों को भारत रत्न दिया गया है? ठीक है, चार बार दिया गया है। तो मैंने आपको बताया था 1999 में, 1999 में मैंने आपको बताया था कि पहली बार ऐसा हुआ जब मैक्सिमम चार लोगों को भारत रत्न दिए गए थे। ठीक है, ये पॉइंट भी मैंने आपको डिस्कस कराया था कि अमर्त्य सेन को इससे पहले 1908 में, है ना, <clears throat> 98 में नोबेल प्राइज मिला था इकोनॉमिक्स में, इसके बाद चार लोगों को यहाँ पर भारत रत्न दिया गया था। <coughs> सॉरी, अब तक कितनी महिलाओं को भारत रत्न दिया गया है? तो पांच महिलाएं हैं जिनको अभी तक भारत रत्न दिया गया है। पांचों के नाम और डिटेल मैंने आपको बताई थी, उनके बारे में याद रखना है। सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न कब दिया गया? तो यंगेस्ट हैं ये, ठीक है, 2014 में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रमुख पदाधिकारियों के वरीयता क्रम में भारत रत्न प्राप्तकर्ता किसके समान होते हैं? पूर्व राष्ट्रपति, भारत के कैबिनेट मंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या फिर राज्यपाल। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। भारत के जो बच्चों कैबिनेट मंत्री होते हैं, ठीक है, इसके समकक्ष होता है जो जिन भी व्यक्तित्व को भारत रत्न दिया जाता है तो इनके ही ये समकक्ष होते हैं। मैंने सारी डिटेल आपको बताई थी, ठीक है। इसके अलावा राज्यों के मुख्यमंत्री, लोकसभा राज्यसभा के जो विपक्ष के नेता होते हैं, इन सभी के समकक्ष भारत रत्न प्राप्तकर्ता की वरीयता होती है, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन गैर भारतीय हैं जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? अब्दुल गफ्फार खान, नेशनल नेल्सन मंडेला, ठीक है, तो ए और बी सही हो जाएगा, ये तो नहीं होंगे, ये ओल्डेस्ट है, हंड्रेड वर्ष की एज में इनको मिला था। डी आंसर सही हो जाएगा, ए और बी दोनों, ठीक है। खान अब्दुल गफ्फार खान मैंने बताया था, नेल्सन मंडेला, इन दोनों को जो ऐसे व्यक्तित्व हैं जिनको गैर भारतीय हैं जो, और इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न की शुरुआत कब से हुई थी? तो इसकी डेट याद रखना है, दो जनवरी 1954 से इसकी स्थापना हुई थी। ए आंसर ही इसका सही हो जाएगा, ठीक है। तो बच्चों ये आठ क्वेश्चन भी हमने डिस्कस कर लिए, ठीक है, भारत रत्न से रिलेटेड। तो I think आज का वीडियो लेक्चर आपको पसंद आया होगा। सारी डिटेल जितनी भी भारत रत्न से संबंधित हो सकती हैं वो सारे पॉइंट मैंने यहाँ पर कवर किए हैं। इसके अलावा जैसे 48 लोगों को लगभग ये मिला है, तो बाकी के लोगों को भी आप पढ़ सकते हैं। जितने भी महत्वपूर्ण पर्सनालिटीज थी वो मैंने आपको यहाँ पर पढ़ा दी हैं, ठीक है। तो फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही। यदि आपको आज का लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें। जय हिंद।